हेलो फ्रेंड्स, welcome again. मैं हूं अर्पित और आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान द्वारा अपने हर एक नागरिक को दिए गए उन अधिकारों के बारे में जो कि हर किसी पर लागू होते हैं, चाहे हम किसी भी धर्म, जाति या फिर जेंडर के हों। और ये अधिकार हमें हमारे संविधान की तरफ से मिले हुए हैं जो कि हमारी सुरक्षा करते हैं। किससे सुरक्षा करते हैं ये मैं आपको इस वीडियो के आखिर में बताऊंगा। तो आइए चलिए शुरू करते हैं।
हर देश कुछ नियम, कायदों और कानून के आधार पर चलता है, इसलिए हर देश में एक संविधान यानी कानून होता है। हमारे देश में भी संविधान है और हमारे संविधान ने देश के नागरिकों को कुछ मौलिक अधिकार दिए हुए हैं जो हमारी उन्नति और रक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। मौलिक अधिकारों की विशेषता यह है कि सामान्य परिस्थितियों में सरकार भी इनका हनन नहीं कर सकती। इनकी रक्षा स्वयं भारत का सर्वोच्च न्यायालय करता है। मौलिक अधिकार भारत के संविधान में निहित बुनियादी मानवाधिकार हैं जो सभी नागरिकों को गारंटीकृत हैं, यानी कि हर नागरिकों को इन मौलिक अधिकारों को मिलने की गारंटी दी गई है। मौलिक अधिकारों को जाति, धर्म, लिंग आदि के आधार पर भेदभाव के बिना लागू किया जाता है, यानी हर व्यक्ति के मौलिक अधिकार हैं। आगे देखते हैं, इसके साथ ही मौलिक अधिकार कुछ शर्तों के अधीन अदालतों द्वारा लागू भी किए जा सकते हैं। मौलिक अधिकारों को भारत के मैग्ना कार्टा के रूप में वर्णित किया गया है। इस अवधारणा को अमेरिकी अधिकारों की सूची से लिया गया है। मौलिक अधिकारों का यह नाम इसलिए है क्योंकि इन्हें संविधान द्वारा प्रत्याभूत और संरक्षित किया जाता है, जो कि राष्ट्र का मूलभूत नियम है, यानी कि इसे ऐसे ही बदला नहीं जा सकता। वे इस अर्थ में भी मौलिक हैं कि वे व्यक्तियों के सर्वांगीण विकास, यानी कि भौतिक, बौद्धिक, नैतिक और आध्यात्मिक विकास के लिए सबसे ज़रूरी हैं। भारतीय नागरिकों को निम्नलिखित मूल अधिकार प्राप्त हैं। तो इसमें पहला है समानता का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 14 से 18 में दिया गया है। अभी हम इसको वन बाय वन काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अभी यहाँ पर बता रहे हैं कि किस किस अनुच्छेद में जो है समानता के अधिकार का वर्णन किया गया है। तो वो है अनुच्छेद 14 से लेके 15, 16, 17, 18 तक में। दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 19 से लेकर 22 तक में दिया गया है। इसके बाद है शोषण के विरुद्ध अधिकार, जो कि अनुच्छेद 23 और 24 में है।
धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25 और 28 में है। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार अनुच्छेद 29 और 30 में है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 में दिया गया है। तो अब जो है हम एक संपत्ति के अधिकार भी था जो पहले जो अब हट गया है, तो आइए इसको ज़रा देख लें कि प्रारंभ में संविधान में संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार के अंतर्गत शामिल था। बाद में इस अधिकार को चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया था, यानी अब यह मौलिक अधिकार नहीं रह गया और चौवालीसवें संशोधन द्वारा इसे मौलिक अधिकारों में से हटा दिया गया। यह संशोधन इसलिए किया गया था क्योंकि यदि अधिकार, क्योंकि ये अधिकार समाजवाद के लक्ष्य को प्राप्त करने और लोगों के बीच समान रूप से धन या संपत्ति को पुनर्वितरण में बाधा साबित हो रहा था, इसलिए संपत्ति का अधिकार अब एक कानूनी अधिकार है, न कि मौलिक अधिकार। असल में देखिए, कुछ जो पुराने बहुत अमीर लोग थे, राजा वगैरह थे, जिनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन, बहुत ही ज़्यादा प्रॉपर्टी थी, तो संपत्ति के अधिकार की वजह से सरकार उस ज़मीन की सीलिंग नहीं कर पा रही थी। सीलिंग में नियम यह था कि अगर एक, एक ख़ास मात्रा से अधिक किसी के पास ज़मीन या प्रॉपर्टी है तो उसको जो है सरकार जब्त कर ले रही थी। क्योंकि पहले होता क्या था कि जो राजा होते थे तो उनके पास तो पूरी पूरी स्टेट ही होती थी, सारी ज़मीन उन्हीं की है, तो उससे सरकार जब्त नहीं कर पा रही थी संपत्ति के अधिकार की वजह से। इसीलिए चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इसको जो है मौलिक अधिकारों से बाहर निकाल लिया गया, जिससे कि सरकार उस ज़मीन को जो है जब्त कर सके या सील कर सके। तो अब हम जो है मौलिक अधिकारों को देखते हैं कि समानता का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक में है, क्या है यह अधिकार? कि संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक समानता के अधिकार को विस्तार से बताया गया है। इसके अनुसार भारत के किसी भी नागरिक के साथ धर्म, वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता। साथ ही इसमें भारत के सभी नागरिकों के लिए रोजगार के अवसरों में समानता को भी शामिल किया गया है, यानी सभी भारतीय नागरिक एक समान हैं सरकार के लिए, ये जो है समानता का अधिकार है। स्वतंत्रता का अधिकार जो कि अनुच्छेद 19 से लेकर अनुच्छेद 22 तक जो है जिस जो दिया गया है, तो इसमें अनुच्छेद 19 से 22 तक स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लेख किया गया है। इसमें समाहित अन्य अधिकार इस प्रकार हैं, जैसे कि शिक्षा का अधिकार, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार। वाक मतलब बोलना और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी अपने मन की बात कहने का हक।
किसी जगह इकट्ठा होने का अधिकार, संघ, संस्था या यूनियन बनाने का अधिकार, स्वतंत्र रूप से कहीं भी आने जाने तथा निवास करने का अधिकार और जीविकोपार्जन के लिए किसी भी व्यवसाय को चुनने का अधिकार, किसी आरोप में फंस जाने पर दोष सिद्ध होने तक संरक्षण का अधिकार, ये सभी अधिकार स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत आते हैं। प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण का अधिकार, इसमें 19 जो इसका जो है मतलब 19वां आर्टिकल है उसका एक का के अंतर्गत आने वाला वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंदर प्रेस यानी मीडिया को भी रखा गया है। अच्छा देखिए, यहाँ पर प्रेस की स्वतंत्रता का जो है अधिकार या कोई उल्लेख भारत के संविधान में अलग से नहीं है, बल्कि ये इन्हीं मौलिक अधिकारों के अंतर्गत आर्टिकल 19 के 1 का के अंतर्गत ही आता है और इसमें जो है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत प्रेस यानी मीडिया को भी रखा गया है, यानी कि मीडिया की स्वतंत्रता भी मौलिक अधिकार के अंतर्गत आती है। तो इस लिहाज से ये एक काफ़ी महत्वपूर्ण अधिकार है। अगर देखो मीडिया को जो है स्वतंत्रता का अधिकार नहीं होगा तो फिर मीडिया मजबूर हो जाएगी, वो सरकार के कंट्रोल में आ जाएगी, तो जो कि एक बहुत ही ख़राब बात होती है किसी भी देश के लिए, किसी भी एक अच्छे समाज के लिए कि मीडिया पर गवर्नमेंट कंट्रोल होना। तो जो है स्वतंत्रता का अधिकार इस मामले में बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके बाद आता है शोषण के विरुद्ध अधिकार, जो कि अनुच्छेद 23 और 24 में है। तो इसको देखते हैं कि अनुच्छेद 23 से 24 के बीच शोषण के विरुद्ध अधिकारों का वर्णन है। इस अधिकार के तहत कोई भी व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह या यहाँ तक कि सरकार भी देश के किसी भी नागरिक का शोषण नहीं कर सकता। पहले हमारे देश में बेगार बाल श्रम की प्रथा थी, लेकिन शोषण के विरुद्ध अधिकार से मिली शक्ति के कारण ही इस कुरीति का अंत हो गया। देखिए, बेगार या बाल श्रम का मतलब है कि किसी से काम करवाया जाए लेकिन उसको उसका मेहनताना न दिया जाए, तो ये हो गया बेगार। तो और बाल श्रम मतलब कि किसी कम उम्र के बच्चे से जो है काम कराना, ये भी एक अपराध है। तो अब इस पर भी प्रतिबंध, ये भी प्रतिबंधित है। तो अब कोई भी 14 वर्ष तक के बच्चों को फैक्ट्री या घरों में काम पर नहीं रख सकता। शोषण के विरुद्ध अधिकार भारत के हर नागरिक को अधिकार देता है कि अगर उसके साथ किसी भी प्रकार का शारीरिक या मानसिक शोषण होता हो तो वो उसके खिलाफ शिकायत कर सकता है। चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 25 से लेकर 28 तक दिया गया है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण अधिकार है कि धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार में यह सुनिश्चित किया गया है कि देश का प्रत्येक नागरिक किसी भी धर्म का पालन करने के लिए स्वतंत्र है। वो किसी भी धर्म में विश्वास रख सकता है, उस धर्म का प्रचार प्रसार भी कर सकता है। धार्मिक स्वतंत्रता का यही अधिकार सिख धर्म को मानने वाले लोगों को कृपाण रखने की आज़ादी देता है।
इसी में आता है कि किसी भी धार्मिक संस्था, संगठन या संस्था की अभिवृद्धि का अधिकार। इसी के तहत धार्मिक चंदे आदि का संकलन किया जाता है। इसी के तहत कुछ शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या पूजा प्रार्थना में शामिल होने या ना होने की स्वतंत्रता भी मिली है। अगला है सांस्कृतिक तथा शिक्षा संबंधी अधिकार, जो कि अनुच्छेद 29 से 30 में दिया हुआ है। तो सांस्कृतिक तथा शिक्षा संबंधी अधिकार के अंतर्गत भारत के प्रत्येक नागरिक को अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति विशेष की रक्षा करने तथा उसकी उन्नति करने का अधिकार है। इसमें अल्पसंख्यकों को अपनी पसंद की शैक्षिक संस्थाएँ चलाने का अधिकार भी है, जैसे मदरसे आदि। तो मदरसे जो हैं वो भी भारतीय कानून के तहत ही जो है बने हुए हैं, वो भी कोई गैर कानूनी नहीं है। ये भारत का संविधान हर किसी को जो है ये अधिकार देता है कि वो अपनी संस्कृति की रक्षा करें और अपनी लिपि, अपनी भाषा को भी वो आगे बढ़ाएँ। लेकिन इसमें एक शर्त है। शर्त क्या है कि ऐसा करने से किसी अन्य वर्ग को हानि नहीं पहुंचनी चाहिए। अगर किसी अन्य वर्ग को हानि पहुंचती है तब फिर ये गैर कानूनी हो जाता है। इसी के तहत इसी के तहत अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण की बात होती है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 32 के अंतर्गत आता है, तो ये आखिरी और सबसे महत्वपूर्ण मौलिक अधिकार है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। संविधान के अनुच्छेद 32 में भारत के नागरिकों के लिए संवैधानिक उपचारों के अधिकार की व्यवस्था की गई है। अगर व्यक्ति के किसी भी अधिकार का हनन होता है तो वो सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। देखिए, एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि अगर आपको लग रहा है कि आपके जो मौलिक अधिकार हैं उसका हनन हो रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। अन्य मामलों में आप सीधे सुप्रीम कोर्ट नहीं जाते, पहले आपको लोअर कोर्ट में जाना होगा, फिर आपका मामला बढ़ते बढ़ते सुप्रीम कोर्ट में पहुंचेगा। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि आपके मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो इससे आप क्या कर सकते हैं, आप सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं और इन संवैधानिक उपचारों को लागू कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट से कह सकते हैं। संवैधानिक उपचारों के अधिकार को विस्तार से इस प्रकार समझ सकते हैं। तो संवैधानिक इसमें क्या क्या आता है, इसमें कई चीज़ें आती हैं, जिसमें से पहला है कि बंदी प्रत्यक्षीकरण। क्या होता है बंदी प्रत्यक्षी? अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो इसे आप जो है ध्यान से पढ़िएगा कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है ये इसमें जितने सभी इंपॉर्टेंट हैं तो इनको बहुत ध्यान से सुनिएगा। पहला है बंद, बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण के माध्यम से गिरफ्तार व्यक्ति को कोर्ट में पेश किए जाने का आदेश दिया जाता है। यदि व्यक्ति को गैर कानूनी तरीके से या गलत तरीके से गिरफ्तार किया गया हो तो कोर्ट उस व्यक्ति को छोड़ने का आदेश जारी कर सकता है। दूसरा है परमादेश।
जब कोर्ट यह पाता है कि कोई सार्वजनिक पदाधिकारी अपने कानूनी और संवैधानिक कर्तव्यों का पालन नहीं कर रहा है तो कोर्ट परमादेश जारी करता है ताकि वो पदाधिकारी किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन ना कर सके। यानी अगर कोर्ट को लगता है कि कोई अधिकारी कुछ गलत काम कर रहा है तो वो पद, वो परमादेश जारी करके उसके जो, जो भी गलत काम किया है उसको रोक सकता है। तीसरा है निषेधाज्ञा। ऊपरी अदालत यानी हाई कोर्ट निषेधाज्ञा उस परिस्थिति में जारी करती है जब वो यह देखती है कि कोई निचली अदालत अपने अधिकार क्षेत्र का अतिक्रमण कर किसी मुकदमे की सुनवाई कर रही है, यानी वो किसी ऐसे मुकदमे को सुन रही है निचली अदालत जो असल में उसके अधिकार क्षेत्र से बाहर है। तो इसमें होता क्या है कि ऊपरी अदालत उस मुकदमे को अपने कोर्ट में अपने पास बुला लेती है, तो इसे निषेधाज्ञा या प्रतिषेध लेख भी कहते हैं। अगला है अधिकार परीक्षा। न्यायालय अधिकार परीक्षा आदेश उस परिस्थिति में जारी करता है जब उसे लगता है कि कोई व्यक्ति ऐसे पद पर नियुक्त किया गया है जिस पर उसका कानूनी हक नहीं है, तब न्यायालय उस व्यक्ति को काम करने से रोक देता है। तो यह है अधिकार परीक्षा। अगला और आखिरी है उत्प्रेषण रिट। जब कोर्ट यह नोटिस करता है कि किसी निचली अदालत ने या सरकारी अधिकारी ने बिना अधिकार के कोई कार्य किया है तो वो किसी मुकदमे की सुनवाई या जांच करता है, तो कोर्ट ऐसे ऐसे मामलों को या ऐसे केसेस को सीधे-सीधे ऊपरी अदालत में उत्प्रेषित यानी ट्रांसफ़र कर देती है। तो ये हो गया उत्प्रेषण। इसी तरह यदि कोई अधिकारी बिना अधिकार किसी मामले की जांच कर रहा है तो कोर्ट उस मामले को दूसरे किसी सक्षम अधिकारी को सौंप देता है। तो ये थे हमारे मौलिक अधिकार जो समय-समय पर हमारी रक्षा करते हैं। अच्छा, किससे रक्षा करते हैं? ये हमारी रक्षा करते हैं हमारी सरकार से। गवर्नमेंट ही सबसे ज़्यादा, किसी भी देश की गवर्नमेंट ही सबसे ज़्यादा ताकतवर होती है। तो ये जो मौलिक अधिकार हैं ये असल में देश के नागरिकों को उसकी सरकार से ही बचाते हैं। तो ये था मौलिक अधिकार। उम्मीद है कि ये आपके लिए वीडियो यूज़फुल है। आप और किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.